भारत में डायरिया मृत्यु का तीसरा सबसे बड़ा कारण है और चिलचिलाती गर्मी में विशेषकर बच्चों में डिहाइड्रेशन का मुकाबला करना एक गंभीर चुनौती बन जाती है। ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट के एक आवश्यक दवा होने के बावजूद ताज़ा एन एफ एच एस पाँच के आंकड़े दर्शाते हैं कि डायरिया से पीड़ित केवल साठ दशमलव छह प्रतिशत बच्चों को ही ओ आर एस मिलता है। इससे ओ आर एस पर ज़्यादा जागरूकता और इसके उचित उपयोग की जरूरत का पता चलता है। Nanavati Max super speciality hospital Vile Parle Mumbai के पीडियाट्रिक गैस्ट्रोएंटरोलॉजी, हेप्टोलॉजी और लिवर ट्रांसप्लांट के डायरेक्ट लिवर ट्रांसप्लांट के डायरेक्टर डॉक्टर विभोर बोरकर ने बच्चों में डायरिया और डिहाइड्रेशन का उपचार करने में ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन की महत्वपूर्ण भूमिका पर जोर देते हुए कहा कि डायरिया से शरीर में तेजी से तरल पदार्थों का नुकसान, इलेक्ट्रोलाइट का असंतुलन और डिहाइड्रेशन हो सकते हैं। ओ आर एस एक सरल किंतु शक्तिशाली सॉल्यूशन है जो जो तरल पदार्थों और इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी को फिर से पूरा करता है। ओ आर एस जटिलताओं को रोकता है और विशेषकर पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में ज़्यादा तेजी से स्वास्थ्य लाभ को बढ़ावा देता है। यह ध्यान रखना जरूरी है कि ओ आर एस न केवल प्रभावकारी बल्कि सुरक्षित भी है। गलत सॉल्ट या शुगर फॉर्मुलेशन के प्रयोग के विपरीत परिणाम हो सकते हैं। डिहाइड्रेशन के उचित प्रबंधन के लिए बिल्कुल सही संतुलन में पानी और इलेक्ट्रोलाइट्स का सेवन जरूरी होता है। घर में बने गलत घोल या अत्यधिक शर्करा युक्त पेय पदार्थों के प्रयोग से यह संतुलन गड़बड़ा सकता है, जिसके कारण डिहाइड्रेशन और बिगड़ने से स्वास्थ्य पर गंभीर खतरा और चरम स्थिति में मृत्यु तक हो सकती है। गर्मी के मौसम में उचित हाइड्रेशन सुनिश्चित करने के लिए एक सार्वजनिक जागरूकता अभियान में डब्ल्यू एच ओ द्वारा सुझाए गए ओ आर एस घोल के महत्व पर रोशनी डाली गई। परेल Mumbai के पीडियाट्रिक गैस्ट्रोएंटरोलॉजी और लिवर ट्रांसप्लांट विभाग के लीड और senior consultant doctor Lalit Verma ने विशेषकर बढ़ते तापमान में सोच समझकर ओ आर एस का चुनाव करने के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने बताया कि डायरिया के बाद होने वाले डिहाइड्रेशन से निपटने के लिए सही तरह के ओ आर एस का चुनाव करना जरूरी है। ओ आर एस और व्यावसायिक रूप से उपलब्ध शर्करा मिश्रित पेय का फर्क समझना ही इसकी कुंजी है, जहां ये पेय पदार्थ एक सीमा तक इलेक्ट्रोलाइट्स और पानी की कमी पूरी कर सकते हैं, लेकिन उनमें पानी और इलेक्ट्रोलाइट्स के तेजी से अवशोषण के लिए जरूरी अनुपात में आवश्यक ग्लूकोज, सोडियम और पोटेशियम का अभाव होता है। इस प्रकार डिहाइड्रेशन के उपचार के लिए ये अपरिहार्य है। तपती गर्मी के दौरान शर्करा युक्त पेय पदार्थ जो डिहाइड्रेशन के उपचार के लिए नहीं होते हैं के बजाय डब्ल्यू एच ओ स्वीकृत फॉर्मुलेशंस का चुनाव करना सामान्य स्वास्थ्य और विशेषकर बच्चों का स्वास्थ्य बहाल रखने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। सोच समझकर विकल्प चुनना महत्वपूर्ण है। डिहाइड्रेशन होने पर इसके उपचार के लिए अनुपयुक्त शर्करा मिश्रित ड्रिंक्स के बदले डब्ल्यू एच ओ स्वीकृत ओ आर एस के घोल को प्राथमिकता दें। ओ आर एस और इसके उचित प्रयोग के फायदों को समझकर हम लोगों और परिवारों को विशेषकर झुलसाती गर्मी के महीनों के दौरान उनके अपने स्वास्थ्य का हीरो बनने के लिए सशक्त कर सकते हैं। यह जानकारी हर साल हजारों बच्चों के प्राण बचाने में सहायक हो सकती है।
समस्या है तरीके को।
संदेश देना चाहेंगे?
इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है कि शुद्ध पानी मिलना चाहिए, क्लीन वाटर। उसकी अवेलेबिलिटी ये जो गर्मी का सीज़न है उसमें कम हो जाता है, वो काफ़ी दूर दूर से जाके पीने का पानी लेना पड़ता है, तो इसमें हो सकता है शुद्ध पानी ना मिले, तो इसमें बीमारियां हो सकती है। सबसे इम्पोर्टेंट है कि बच्चों को बीमारियों से बचाएं, ये हमारी पहली स्टेप है। किसी भी आ, बीमारी को हम जब आ, उसको रोकना चाहते हैं तो उसमें जहाँ पे क्लीन वाटर अवेलेबल नहीं है, स्वच्छ पानी नहीं है, या फिर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का पानी अवेलेबल नहीं होता है, वहाँ पे पानी बच्चों को उबाल के दिया जाए। उबाल के बाद जो पानी अगर देते हैं तो इन्फेक्शंस नहीं होंगे। अगर समझ लीजिए दस्त के जैसी प्रॉब्लम होती है जहाँ पे पानी की कमी होती है, ऐसे में भी जैसे अब हमने अभी डिस्कस किया है कि वैसे ओ आर एस बनाने के लिए भी आप उबाला हुआ पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब भी पानी में जनरली बहुत ज़्यादा जब वो स्वच्छ नहीं दिखता है, साफ नहीं दिखता है, ऐसे में पहले इसको काफ़ी देर तक रखें ताकि सारा जो उसमें की जो मिट्टी होगी वो नीचे जम जाए। बहुत बार यहाँ पे तुरटी नाम का तो एक वो होता है जो अगर आप उसको पानी में करोगे तो सारा जो मैल है वो नीचे जम जाएगा। फिर उसको आप पानी इसको छानिए, फिर उसको उबालिए। तो उबाल के पानी आप इस्तेमाल कर सकते हो पीने के लिए भी और ओ आर एस जैसे घोल बनाने के लिए भी।
ओ आर एस बनाने के लिए विशेषकर क्या प्रक्रिया है, उसके बारे में थोड़ा दर्शकों को बताएं।
Okay, O O R S यानी ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, यानी मुंह से देने वा देने के लिए जो एक घोल बनाया जाता है जिससे शरीर में पानी पूर्ण तरह से वापस दिया जाए। ओ आर एस बने बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। जब भी आप ओ आर एस का पैकेट खरीदते हो या फिर गवर्नमेंट डिस्पेंसरी डिस्पेंसरी से उसको लेते हो, डिस्पेंसरी से, तो उसमें उसकी विधि भी लिखी हुई रहती है, तो वो भी पढ़ना चाहिए। अभी India में प्रॉब्लम है, भारत में, कि लोग वही लोगों को हो सकता है वो पढ़ना ही ना आए, इसलिए ये बताना भी उनको ज़रूरी है। इसको बताने बत, बनाने का तरीका ये है कि जो W H O O R S का पैकेट होता है वो एक पैकेट बना है एक लीटर पानी के लिए। एक लीटर पानी अगर गिने कैसे, तो जो हमारा स्टील का ग्लास होता है उसके पाँच ग्लास, एक ग्लास तकरीबन दो सौ एम एल का होता है, ठीक है। तो पाँच ग्लास पानी आप ले, अगर आप गिन सकते हो एक लीटर तो बहुत अच्छा है, आप एक लीटर प्रॉपरली गिनिए और उसमें एक पैकेट ओ आर एस का उसमें आप डालिए और उसको पूरा घोल कीजिए। ये जो घोल है ये चौबीस घंटे के अंदर इस्तेमाल होना चाहिए। अगर इस ख़त्म हो जाता है तो बच्चे के वज़न के हिसाब से आपको एक पैकेट लग सकता है, दो पैकेट लग सकता है, तीन पैकेट लग सकता है, तो आप नया बनाइए। अगर समझ लीजिए चौबीस घंटे पूरे हो गए तो उसको फेंक दीजिए, आप नया बनाइए। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। और इसको जो है कि आप उसको अच्छे स्टोर के एक मतलब समझ लीजिए आपने किसी इसमें बना के रखा है तो वो दूसरे जब ग्लास में आप लेते हो तो भी उसको प्रॉपर क्लीन हाथ धो के उसको बनाना है, हाथ धो के बच्चों के लिए इस्तेमाल करना है।
सर, इसे बड़े लोग भी ले सकते हैं क्या बच्चे के साथ साथ?
नहीं, कंसंट्रेशन जो उसका है वो सभी के लिए समान है, किसी भी एज ग्रुप के लिए, छोटे बच्चे के लिए भी और बड़ों के लिए भी। उसकी मात्रा होती है, कितना बड़ी व्यक्ति है, कितना उनका वज़न है और कितना मतलब इनको जो डिहाइड्रेशन जो है या पानी की कमी हुई है उसकी सीवियरिटी कितनी है, उसके हिसाब से उसकी मात्रा बदलेगी।
सर, ओ आर एस जैसे मिलते जुलते घोल मार्केट में भी उपलब्ध है, तो असली कौन है, नकली कौन, कैसे बचा जाए उसके बारे में?
अच्छा,
सो बेसिकली डब्ल्यू एच O जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो घोल आते हैं, पैकेट्स आते हैं या पहले से बने हुए टेट्रा पैक आते हैं, उसमें लिखा रहता है कि डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड है, तो आपको वही लेना है एंड वही बच्चे या एडल्ट को पिलाना है। दूसरे जो आते हैं वो फ्रूट जूसेस हो सकते हैं, स्पोर्ट्स वाले ड्रिंक्स हो सकते हैं, उसमें डब्ल्यू एच ओ अप्रूवल नहीं आएगा, उसमें F S S A I आएगा जो हमें नहीं लेना है। और ये घोल जैसे हमने पहले भी कहा, उसको आप एक से दो लीटर, अगर छोटा बच्चा है एक से दो लीटर चौबीस घंटे में पिलाना है, हर घंटे में लगभग चालीस से पचास एम एल जाना चाहिए। और अगर कोई अडल्ट है, बड़ा इंसान है, अठारह के ऊपर है या सोलह साल के ऊपर है, उसको अंदाज़न दो से चार लीटर पूरे चौबीस घंटे में पीना है।
ओ आर एस लेने से किन किन बीमारियों से या किन किन समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है सर?
सो ओ आर एस जो बनाया गया है वो डिहाइड्रेशन के लिए बनाया गया, जहाँ पे पानी और सॉल्ट की मात्रा शरीर में कम हो जाती है। अब इनके अनेक कारण हो सकते हैं, उल्टियाँ हो सकती है, फूड पॉइजनिंग हो सकता है, हीट स्ट्रोक जो गर्मी में हो सकता है, ये सारे कारण हैं, या तो फिर जुलाब जो है वो हो सकता है। तो इनके कारण अलग है। ओ आर एस बेसिकली बनाया गया है कि आपका सिम्टम जो है, जो आपके पानी कम हो रहा है शरीर में और सॉल्ट, उसको दोबारा से पूर्ण किया जाए।
Thank you.
Thank you.
thank you, thank you everyone.
C E N news, देश प्रदेश की ताजा तरीन खबरों के लिए C E N news को सब्सक्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर।